नमस्कार जैसिराम मित्रो जैसा की आप जानते हैं 23 अक्टूबर 2022 दिन रईवार को धन तर्योदसी है 24 अक्टूबर 2022 दिन स्वंबार को दीपावली का पावन दिन है कई मित्रों के शवाल थे धन तर्योदसी को भगवान कुवेर की पूजा किसे समय करें माता लक्षमी जी की पूजा किसे समय करें और दीपावली के दिन भी किस समय माता लक्षमी जी की पूजा करें तो यह सवाल कुछ मित्रों के थे तो हम इस वीडियो के माध्यम से आपको धन्त रियुदसी के सुम्भूर्थ के बारे में भी बताएंगे दीपावली के दिन किस समय माता लक्षमी जी की पूजा करनी है उसे सुम्भूत के बारे में भी आपको बिस्ता से बताएंगे अगर आप अपने ओफिस में या फिर अपनी दुकान में या फिर अपने घर में स्रीशूप्त के पाठ कराना चाहते हैं कनकधारा इस्तोत के पाठ कराना चाहते हैं अन्यपूरा इस्तोत के पाठ कराना चाहते हैं ललिता सहस्तनाम इस्तोत के पाठ कराना चाहते हैं गड़िस अथर्वसी सिस्तोत के पाठ कराना चाहते हैं तो आप यह इस्तोत के पाठ धन धन तरोदसी से प्रारम कराएं धन तरोदसी से ले करके दीपावले के दिन तक अनुष्ठान कराएं आप कम से कम इतने पाठ कराएं कि कनकधारा इस्तोत एक सो आठ की संक्या में हो जाएं स्री सूप्त एक सो आठ की संक्या में हो जाएं कि यारा हो जाए एकीस हो जाए इंक्यान हो जाए या फो आठ'tो जाए अन्य पूरा श्टूर्त भी 108 कि कर दोतर में दू दिन्में है दीपावल एक दिन इसका दात्री में हभन कर दें तो इस प्रकार से अपनिश्ठान कर अगर आप भैगवान कुवेर की कि पूजा करने कराना चाहते हैं और कर रहे हैं मात लक्ष्मिजी की पूजा कर रहे हैं तो यह धन्त रूदसी के दिन आपको भगवान कुमेर की पूजा करने हैं धन्त रूदसी 23 तारीक को है इसका सुमूर्थ है तो सब काल में साइक 6 बज़ कर इसके बीच में आप भगवान कुमेर की पूजा करें मात लक्ष्मिजी की पूजा करें वह स्री सुक्त के पाठ प्रारम कराएं इसके बाद है दीपा वली का सुमूहूथ तो दीपा वली 24 अक्टूबर 2022 दिन संबाल को है ओफिस फैक्टरी में पूजान के लिए सुमूहूथ है कुम बलगन दुफर दो बज़ कर 16 मिनिट से तीन बज़ कर 47 मिनिट तक अगर आप अपनी फैक्टरी ओफिस में पूजान करना चाहते है 24 तारीक को मातलक्षमी जी का तो कुम बलगन में दुफर दो बज़ कर 16 मिनिट से तीन बज़ कर 47 मिनिट तक इसकी बीच में आप अपने ओफिस में तुकान में पूजान करते हैं इसके बाद लक्षमी पूजान घर में आप घर में लक्षमी पूजान करना चाहते हैं तो इसका सुम्मूत है विश्वलंग साइन 6 बज़ कर 55 मिनिट से रात्री 8 बज़ कर 52 मिनिट तक तुना सुल्लें अपने घर में लक्षमी पूजान करना रहे हैं तो यह मिन्ट से रात्री आठ बचकर बामन मुनिट तर इसके बाद है अर्धर रात्री में अखंड बेवव प्राप्ति हेतु महा लक्षमी पूजन बा अभिशेक हेतु विशेश पूजन मुहूद अगर आप अर्धर रात्री में अखंड बेवव लक्षमी जी की प्राप्ति के ल अब पुजन का सुमूर्थ रहेगा आप पुना सुनले धंतरो दसी को कुवे लक्ष्मी पूजन का सुमूर्थ है विशबकाल साइंग 6 बचकार 29 मिनुद से 8 बचकार 56 मिनुद तक दीपावली के दिन महालक्ष्मी की का पूजन का सुमूर्थ है ओफिस फैक्टरी में बचकर 16 मिनिट से तीन बचकर 47 मिनिट तक और घर में लक्ष्मी पूजन का सुम्मुध है विस्ब लगन में शाइंग 6 बचकर 55 मिनिट से आठ बचकर 22 मिनिट तक अगर आप अर्धरात्री में अखंड ब्यभव प्राप्ति हे तू महालक्ष्मी पूजन वाविशेक हे तू विशेक पूजन कर रहे हैं तो सिंग लगन में रात्री एक बचकर 23 मिनिट से तीन बचकर 46 मिनिट तक रहेगा तो मत्रों यह है धन्तरियोदसी के दिन का महूट और दीपावली के दिन का महूट आप इस महूट में लक्ष्मी जी की पूजा कर सकते हैं मत्रों अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगे तो वीडियोगो लाइक करें वीडियोगो शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें समस्कार जैसी राम